पत्रकार और उसके भाई की शराफ माफियाओंदारा हत्या करने के विरोध में अकिल भारतिया पत्रकार सुरक्षा समीति आपाद बैठक का आयोजन किया बैटक में पत्रकार सुरक्षा कानून की मांग को लेकर राजपाल मुख्यमंद्री से मांग करते वे पुलिस अधीशक को ग्यापन सौपा सहारनपूर के पत्रकार आशीश कुमार वा उसके छोटे भाई की निर्मम हत्या पर छेतर के पत्रकारों में गहरा रोश है उन्होंने इस हत्याकान पर शोग व्यक्त करते हुए हमलावरों को अविलंब गिरफतार करने वा मृतकों के परिजनों को 50 लाक रुपए आर्थिक सहायता की मांग की है इस दोरे हत्यकान पर रोश व्यक्त करते वे पत्रकारों ने कहा कि प्रदेश के इतिहास में पत्रकारों के लिए यह दिन काला दिवस के रूप में याद किया जाएगा इनकी एक साथी वह उनके भाई जिस तरह से हमलावाई पडोसी मार कर फरार हुए हैं वह किसी गहरे शडियंतर की तरफ इशारा करता है पोल खुल रही है लेकिन इसके बाद भी हम लोग पत्रकार बंदो कोई भी जो सयोग है या सुरक्षा है उसकी कोई बात नहीं कर रहा है आज हमने सुलक्षा समय्टी के बेना ते ले कंप्तान और डीम से मिल करके यह मांगी है प्रदेस सरकार से और केंद सरकारों को सुलक्षा भी जाएएं और उनके सुलक्षा के तैस्व कानौन गरता परिवार हैं घ़ने सुरकार की आप हैं और बसार पार परिवार कें गरत Bishop मांग करते रहेंगे और हम सब एक जुट हो करके अपनी मांग को मजूद साथ उठाते रहें यह संकेतिक के ब्रोद है कि हमारे पथकार भाईयों के सी जुट सुरक्षा है और शुरक्षा लगातार नहीं मिल रहें हैं लगातार उनके साथ मारपीड हो रहे है लगातार उनके साथ प्रिशाषन दमवनत्माक रूप से कदम दर्श करा रहा है ताकि वो अपने आवाज को अधर हमारे पत्रकार साथी हैं, उन्हीं के साथे इक सहरांपूर में दुखत घटना हो गई है, इसी के संदर्द में हाज हमारे सम्पन के जितने पत्कार साथीओं ने एक जयाफन दिया है, मुखमंती आधरया मुखमंती जी को संदर्विप करते हुए। और उनकी मांगे हैं कि जो पत्कार बंदू है उनकी स्वच्छा सुनिश्चित करी जाए जो अपराधी है उनकी ज़सिजद गिरतारी सुनिश्चित करी जाए और इन सभी मांगों को एक पत्र के रूप में जो प्रस्तूत किया है उसको मैं अधनिया मुफंति जी ज़त पूंचाओंगा अपने पत्कार साथियों की आवाज है ये और वो उसी माध्यम से उसी पस्तां तक पहुंचाए जाएगी और उनके साथ जो भी सेह हो गया है